जो नसीब में है वो चल कर आएगा, जो नहीं है वो आकर भी चला जाएगा। जिन्दगी को इतना सीरियस लेने की जरूरत नहीं है दोस्तों, यहां से जिन्दा बच कर कोई नहीं जाएगा। एक सच है कि जिन्दगी अगर इतनी अच्छी होती तो इस दुनिया में हम रोते रोते ना आते। लेकिन एक मीठा सच ये भी है कि अगर ये जिन्दगी इतनी बुरी होती तो हम जाते जाते लोगों को रुला करना जाते। आपके पास मारूती हो या BMW रोड वही रहेगी। आप एकोनॉमी क्लास में सफर कर रहे हो या बिजनस में आपका वक्त तो उतना ही कटेगा। आप टाइटन पहनते हो या रोलेक्स समय वही रहेगा। आपके पास सैमसंग हो या Apple आपको कॉल करने वाले लोग नहीं बदलेंगे। भव जीवन की लालसा रखने या जीने में कोई बुराई नहीं है। लेकिन सावधान रहें क्यूंकि जरूरतें पूरी हो शकती हैं लेकिन तृष्णा नहीं। एक सच ये भी है कि पैसे वालों का आधा पैसा तो ये जताने में चला जाता है कि वे भी पैसे वाले हैं। दुनिया का कोई सा भी पीर पंडित हमारा भाग्य नहीं बदल सकता, सिर्फ नाम की कमाई द्वारा ही अपने कर्म भाग्य बदल सकते हैं। आपकी नियत से ईश्वर खुस होते हैं और दिखावे से इंसान। ये आप पर निर्भर करता है कि आप किसे प्रसंद करना चाहते हैं। अगर कभी किसी चीज का गुरूर आने लगे तो एक चकर कबरिस्तान का लगा लिया करो। वहाँ आप से भी बैतर इंसान मिट्टी के नीचे दफन हैं। तकलीफ हैं तो हजारों हैं इस जमाने में। बस कोई अपना नजरंदाज करे तो बरदास्त नहीं होता। चेहरों पर मुस्कान दिलों में लेकर खाई बैठे हैं करके सारे लोग हिसाबे पाई पाई बैठे हैं। आज वसीयत करने वाले हैं बाबुजी दौलत की घर में पहली बार इकठे सारे भाई बैठे हैं। अकेले रहने का भी एक अलग सुकून है। ना किसी के वापसाने की उम्मीदें और ना किसी के छोड़ जाने का डर। पके हुए फल की तीन पहचान होती है। एक वो नरम हो जाता है, दूसरा वो मीठा हो जाता है, और तीसरा उसका रंग बदल जाता है। इसी तरह से अच्छे परिपक्क व्यक्ति की भी तीन पहचान होती है। पहला उसमें नम्बरता होती है, दूसरा उसकी वाणी में मिठास होती है, और तीसरा उसके चहरे पर आत्म विश्वास का रंग होता है। धीरे धीरे एक एक कदम चलते चले जाओ, रास्ता खुलता चला जाएगा। जवा में यारों, छोटी सी जिन्दगी है, नफरत कब तक करोगे। घमंड ना करना जिन्दगी में तकदीर बदलती रहती है। बस तस्वीर बदलती रहती है। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर करें। आपके लाइक करने से हमारा मनोबल बढ़ता है। और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार जैहिंद।